अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel cook with Kafiya. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही tasty स्वीट की रेसिपी, जिसको आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं बिना गैस ऑन करे। तो आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो मैंने यहाँ पर ले लिया एक कटोरी में चना। ये मैंने भुना चना लिया है, इसके मैंने छिलके जो होते हैं ऊपर के उतार लिए हैं। आप अगर छिला हुआ चना लेंगे तो वो भी मार्केट में मिल जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा ये बेटर रहता है क्योंकि वो छिलका जो है मशीन से उतारते हैं तो उसका ऊपर की परत भी उतर जाती है। तो आप ये वाला चना लें। मैं आपको सब चीज़ों का मेजरमेंट बता रही हूँ कैसे कैसे आपको चीज़ें लेनी है। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम लिए हैं चने, 150 ग्राम यहाँ पर मैंने चीनी ली है और 150 ग्राम जो है मैंने काजू लिए हैं। और इसके हिसाब से आप जो है चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना आपको पसंद हो। अगर आप ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा ऐड कर दें। फिर मैंने एक कटोरी में लिया है मिल्क पाउडर। ये जो पैकेट मैं आपको दिखा रही हूँ ये दस रुपये का पैकेट मिलता है। मैंने तीन पैकेट ऐसे ही मिल्क पाउडर के लिए हैं। अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए ले रही हूँ हरी इलायची। हरी इलायची से जो है फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो इसलिए मैं ले रही हूँ। अगर आपको नहीं हरी इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप इसको स्किप कर दें। तो मैंने यहाँ पर चार ले ली हैं ये। और आपको एक बात का ध्यान रहे, अगर आप ज़्यादा क्वान्टिटी बना रहे हो तो सामान को डबल कर दें। अब मैंने मिक्सी का जो है बड़ा जार ले लिया है। इसमें मैं सबसे पहले डाल रही हूँ चीनी, जो मैंने पहले ही निकाल के रख रखी थी। फिर इसके बाद मैं डालूँगी इसमें ये इलायची। इलायची मैंने निकाल के रख रखी थी, मैंने आपको बताया अगर आपको इसका फ्लेवर नहीं पसंद तो आप इसमें कोई और सा फ्लेवर ऐड करें या फिर इसको स्किप कर सकते हैं। फिर इसके बाद मैं डालूँगी इसमें काजू। काजू जो हमने निकाल के रख रखे थे वो इसमें मैं डाल दूँगी। अब इन सबको मैं ग्राइंड कर लूँगी। हमें इसका फाइन एंड स्मूथ पाउडर बना के जो है तैयार कर लेना है, ताकि जो हमारी मिठाई की कंसिस्टेंसी है वो अच्छी हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाउडर बना लिया है, इसको छान लिया है मैंने छन्नी से। जो इसके थोड़े से मोटे कण थे वो निकल गए हैं, वरना बिल्कुल बारीक पिसा था, बस थोड़ा सा जो था वो मैंने निकाल के रख दिया है। अब मैंने उसी जार में ये चने डाल लिए हैं। इन चनों को भी मैं इसका फाइन पाउडर बना के तैयार कर लूँगी और इसको पाउडर बनाने के बाद भी इसको भी हम छान लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसका पाउडर जो है बना लिया है, बिल्कुल बारीक पिसा है ये, और मैंने इसको छन्नी से छान लिया है। इसके थोड़े बहुत जो मोटे कण थे वो भी निकाल दिए हैं मैंने। अब मैंने एक बाउल में जो है काजू का पाउडर जो मैंने तैयार किया था वो डाल दिया है। आपको थोड़ा सा बड़ा बाउल लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिया है। अब मैंने इसमें डाल दिया है चने का पाउडर। फिर मैं इसमें डालूंगी मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर जो पहले ही निकाल के मैंने रखा हुआ था वो इसमें डाल दूंगी। मैंने इन तीनों पाउडर को इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी ताकि ये तीनों पाउडर जो हैं अच्छे से मिल जाएं, इनका जो टेस्ट है वो अच्छा है। इसको है ना थोड़े बड़े बाउल में ही करना है आपको, क्योंकि ये छोटे बाउल में जो है निकलेगा फिर सही नहीं हो पाएगा, तो थोड़ा बड़ा बाउल लें उसमें करें।
ये मिठाई इतनी झटपट बन के तैयार होती है ना कि आप सोच भी नहीं सकते और खाने में भी इसको इतना ही मज़ा आता है, बहुत ही अच्छी लगती है मिठाई खाने में। और इसको आप kaju katli का भी नाम दे सकते हैं क्योंकि इसमें जो टेस्ट आता है kaju katli का ही आता है। क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने काजू भी मिलाए हैं इसमें और अच्छा लगता है बहुत ही इसका टेस्ट मिठाई का। अब मैंने इन सारी चीज़ों को जो है मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी वन टेबल स्पून मैंने इसमें घी ऐड किया है, देसी घी। आप कोई और सा घी ना ऐड करें इसमें, देसी घी ही करें या फिर थोड़ा सा इसमें रिफाइंड भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन देसी घी से जो है टेस्ट अच्छा आएगा। फिर मैंने एक कटोरी में दूध को ठंडा कर लिया है उबाल के। अब मैं इसे थोड़ा थोड़ा डाल के डो तैयार कर लूँगी ऐसे जैसे आटे का डो करते हैं। इसका जो डो है हमें टाइट रखना है, मुलायम नहीं रखना बिल्कुल भी। बस मैं जो थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालती रहूँगी और इसको मिलाती रहूँगी, क्योंकि ज़्यादा अगर एकदम से डाल देंगे तो फिर पता नहीं चलने का, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो पता चलेगा कितनी कंसिस्टेंसी है, कैसा हुआ है। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें आप इसमें भी दूध डालें। इसको अच्छे से मिलाना है हमें ताकि इसमें लम्स वगैरह ना रहें, ध्यान रहे इसमें लम्स ना रहें बिल्कुल भी। और हल्का हल्का सा हमें इसको मथ के गूंद भी लेना है, क्योंकि जो हम आटा गूंदते हैं उसमें भी थोड़ी हमें मेहनत करनी पड़ती है, तो ऐसे ही इसको गूंदें। बस इसका डो जो है उससे डिफरेंट रखें, थोड़ा टाइट, जैसे मैंने यहाँ पर रख रखा है। ये जो डो है अभी रेडी नहीं हुआ, अभी ये हल्का हल्का फटा फटा दिख रहा है, तो इसको हमें मथ लेना है। इसको मथने से जो है इसकी थिकनेस वगैरह सब ठीक हो जाएगी और ये जो फटाफटा दिख रहा है ये भी ठीक हो जाएगा। मैंने जो है नीचे सरफेस पे थोड़ा सा घी लगा लिया है, तब इसको मैं मथ रही हूँ, क्योंकि हम जो इसको मथेंगे जब भी हमारी जो स्वीट है वो अच्छी बनेगी। तो इसको आपको थोड़ी मेहनत करके इसको मथ लेना है, अच्छे से इसका डो जो है तैयार कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको काफ़ी देर तक मथा है। अब मैं इसको हाथों से ही बड़ा कर रही हूँ। आप चाहें तो बेलन की मदद से इसको बेल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हाथों से ही कर रही हूँ। तो अब मैंने देखिए इसको जो है पूरा अच्छे से मैंने इसको फैला लिया है। अब मैं चाकू की मदद से इसको चौकोर शेप दे दूँगी। तो आपको ऐसे ही जैसे मैं दे रही हूँ इसको ऐसे ही दे लें, वरना या फिर आप इसको कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसको शेप दे दूँगी गोल से चौकोर में। तो ये बहुत आसानी से हो जाता है। आप इसको थोड़ा सा दबा दबा के किनारों की तरफ से करेंगे तो जो ये हल्का हल्का फटा हुआ भी दिख रहा है ये भी नहीं होने का। तो देखिए पीछे से मैंने इसको उठा के रखा है, कितना प्लेन हो गया ये। अब मैं हल्का सा पीछे की तरफ से भी इसको चौकोर शेप दे दूंगी, क्योंकि अभी हमने पूरी तरीके से इसको चौकोर शेप नहीं दी है। आप चाहें तो इसको गोल में भी काट सकते हैं, लेकिन चौकोर में काटेंगे तो बिल्कुल सही कटेगा। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसको सारे में ऐसे जमा जमा के अच्छे से इसको चौकोर शेप दे दी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जितनी मोटाई रखी है आप उसके हिसाब से ये रखें अगर आपको पसंद हो, या आप इसको ज़्यादा मोटा भी कर सकते हैं या थोड़ा पतला, जितना आपको इसमें पसंद हो इतना आप रख सकते हैं, जितनी इसकी लंबाई। तो आपको मैं दिखा दूँ, इतनी ही इसकी मोटाई है, आधा इंच चौड़ी है तकरीबन ये। अब मैं इसको कट कर लूँगी, जैसे हम kaju katli आती है उसी की शेप में हम इसको कट कर लेंगे।
अब मैं इसको कट करूँगी तो मैं पहले नाइफ़ ले लिया है मैंने यहाँ पर और सीधा सीधा जैसे हम काटते हैं इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। इक्वल हमें काट लेना है हर तरफ से, कोई ज़्यादा मोटी लेयर नहीं काटनी ना ज़्यादा पतली। इक्वल जितना हम पहला काट रहे हैं उसी हिसाब से हम दूसरा तीसरा सब काटेंगे। तो इसमें तकरीबन मैं पाँच हिस्से कर लूँगी, इसके पाँच लाइनें बना लूँगी। फिर अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी काट सकते हैं चौकोर चौकोर बर्फ़ी के शेप में, और अगर आप शक्करपारे की शेप में काटना चाहते हैं तो उस शेप में भी काट लें। तो मैं यहाँ पर शक्करपारे की शेप में काट रही हूँ। पहले मैंने इसको सीधा काटा, अब तिरछी तिरछी छुरी मैं इसमें चलाऊँगी जैसे मैं चला रही हूँ यहाँ पर। इससे जो है हमारी शक्करपारों की शेप अच्छी आएगी और ऐसे ही वो शेप करती है। और अगर आपको स्क्वायर शेप में काटना है तो आप पहले तिरछी छुरी चलाएं, जैसे मैं यहाँ पर अभी चला रही हूँ, फिर सीधी चलाएं तो वो हमारी स्क्वायर शेप में बन जाएगी। आप देख सकते हैं थोड़े सामान में हमारी काफ़ी सारी मिठाई जो है बन गई है और बहुत ही अच्छा इसका लुक है और खाने में तो ये बहुत ही मज़े की लगती है। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और अभी वैसे भी फेस्टिवल आ रहे हैं तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे पीसेस काट लिए हैं। मैं थोड़ा सा इन पे गोल्डन वर्क लगा रही हूँ। तो गोल्डन की जगह आप वाइट भी लगा सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पर गोल्डन लगा रही हूँ। तो ये देखिए मैं आपको एक पीस उठा के दिखाती हूँ। बिल्कुल जैसे kaju katli का पीस आता है बिल्कुल उसी पीस में हमने इसको काटा है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये बनी है हमारी मिठाई जो है। आपने अगर kaju katli खाई होगी तो आपको पता होगा कितनी ज़्यादा सॉफ्ट रहती है, और तो उसी की तरह हमारी जो ये मिठाई है बिल्कुल उसकी तरह ही बनी है। इसको आप kaju katli भी कह सकते हैं। और अब Diwali आने वाली है, फेस्टिवल में बहुत ज़्यादा kaju katli की डिमांड होती है, तो आप इसको घर पे बना सकते हैं ऐसे ही बहुत कम काजू लेके, और बहुत ज़्यादा आपको तारीफ़ें मिलेंगी क्योंकि स्वीट्स जो हैं घर की बनी हुई बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें एक बार। आप अपने फेस्टिवल को इस मिठाई के साथ एंजॉय करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें। मुझे कमेंट में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं न्यू वीडियो में कुछ न्यू आइडियाज़ के साथ।